हाय फ्रेंड्स, Aradhya की रसोई में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं लेके आई हूँ इडली की रेसिपी। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। बगल में लगी बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा और रेसिपीज़ को शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज की रेसिपी। तो यहाँ मैंने एक बड़ा बर्तन ले लिया है। अब मैं इसमें ये डेढ़ कप सूजी डाल रही हूँ। ये नॉर्मल सूजी है, मोटी वाली, आप कोई भी सूजी इसमें ले सकते हैं। और एक कप मैंने यहाँ दही लिया है। दही हल्का सा खट्टा है, एक दिन पुराना दही है, बहुत ज़्यादा भी खट्टा नहीं है। तो इसको अब हम बड़े अच्छे से मिक्स करेंगे। थोड़ा सा मैं यहाँ पे पानी इसमें डाल रही हूँ। तो इसको अच्छे से हम मिक्स करके आधे घंटे के लिए रख देंगे। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स ये हो गया है। अब मैं इसको आधे घंटे के लिए रख देती हूँ ताकि सूजी हमारी अच्छे से फूल जाए। तो तब तक हम बाकी की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने देखिए एक कप मटर लिया है, फ्रोज़न मटर है। थोड़ी सी मैंने हरी मिर्च ली है, थोड़ी लहसुन ली है, दो आलू लिए हैं और एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा मूंग की दाल है, धुली छिलके वाली दाल है और इसको मैंने भिगो के रखा हुआ था। तो अभी हम सारी चीज़ों को पीस लेते हैं। मिक्सी के जार में डाल दिया मैंने ये दाल, इसी के साथ मैं आलू भी डाल देती हूँ। तो ये देखिए मैंने पीस लिया है इसको। अब मैं इसी में हरी मिर्च, लहसुन और ये मटर, इसको भी मैंने पीस लिया है। तो ये मटर मैंने हल्का सा दरदरा सा पीसा है। तो यहाँ पे आधा घंटा हो गया है और सूजी भी देखिए फूल गई है। तो अभी जो हमने पीस के रखी है सारी चीज़ें इसमें मिला देंगे हम। अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए मैंने बढ़िया से इसको मिक्स कर दिया है। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ अब नमक स्वाद अनुसार। थोड़ी सी मैंने ऑरिगेनो लिया है और थोड़ा सा चिली फ्लेक्स लिया है। तो मैं यहाँ पे ये बस इतना ही डाल रही हूँ। आप इसमें बाकी मसाले भी चाहें तो आप अपने पसंद के हिसाब से ऐड कर सकते हैं इसमें आप। तो ये अच्छे से मिक्स हो गया है। तो यहाँ मैंने एक तड़का पैन लिया है। मैं इसमें थोड़ा सा तेल डालूँगी। तेल को गर्म होने देते हैं। यहाँ मैंने थोड़ा सा इसमें हींग डाला है। तो अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक छोटा चम्मच जीरा।
और ये मैंने लिया है पुदीना। पुदीना मैंने बारीक काट लिया है। पुदीने के साथ चाहें तो थोड़ा सा करी पत्ता भी काट के आप डाल सकते हैं, उससे भी बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो फ्रेंड्स, आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप यहाँ पे मैंने सिर्फ मटर लिया है और अगर आप चाहें तो यहाँ पे गाजर भी ले सकते हैं। आप अपनी पसंद के हिसाब से जो भी सब्जियाँ इसमें डालना चाहें आप डाल सकते हैं। और इसी बहाने से बच्चे थोड़ी सी सब्जियाँ खा लेते हैं, हरी सब्जियाँ खा लेते हैं। मेरे बच्चों को तो ये बहुत पसंद आता है, तो इसलिए मैंने थोड़ा ज़्यादा ही बनाया है। वो ब्रेकफास्ट के साथ लंच में भी खा लेते हैं। तो अभी देखिए ये मैंने यहाँ पे तड़का इस पर डाल दिया है और इसको दो मिनट के लिए मैंने ढक के रखा हुआ था। अभी मैं इसको मिक्स कर दूँगी, बढ़िया से मिक्स कर देंगे इसको। अब मैं यहाँ पे एक पाउच इनो का लिया है तो मैंने इसमें डाल दिया है। इसको भी फटाफट से मिक्स कर देंगे। तो इनो हमको लास्ट में ही डालना है, पहले नहीं डालना है। जब हम बनाने जाएंगे इडली तब हम उसमें इनो मिलाएंगे। तो यहाँ देखिए मैंने इडली स्टैंड को अच्छे से ग्रीस कर दिया है तेल लगा के। अब इसमें हम इसको भर देंगे। तो ये देखिए यहाँ मैंने सारे भर दिए हैं। अभी हम इसको लगा देते हैं स्टैंड पे। और इधर ये देखिए मेरा पानी उबल रहा है, तो इसको अब हम लगा देते हैं और इसको हम पकने देंगे अब 10 से 15 मिनट के लिए। मीडियम फ्लेम पे इसको मैं पका लूँगी। तब तक मैं चटनी बना के तैयार कर लेती हूँ। तो चटनी बनाने के लिए थोड़ी सी मैंने यहाँ पे मूंगफली ली है, तो इसको मैं रोस्ट कर लेती हूँ। तो ये हो गया है। तो इसी में मैं अब थोड़ा सा चने की दाल को भी भून लेती हूँ। तो मैंने इसके लिए थोड़ा सा तेल डाला है। अब चने की दाल हम इसमें भून लेंगे अच्छे से। तो ये सारी चीज़ें मैंने भून ली हैं। अब मैं इसमें डाल दूँगी मिक्सी के जार में इसको। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा ये नारियल लिया हुआ है, हरी मिर्च, नमक डाल दिया मैंने इसमें और ये नींबू। तो मैंने यहाँ पे लहसुन अदरक नहीं डाला है, आप चाहें तो डाल सकते हैं। और यहाँ देखिए मेरी इडली भी बन के तैयार हो गई है। तो इसको हम निकाल के रख लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा करेंगे, उसके बाद इसको हम इसमें से निकालेंगे। तो ये ठंडा हो गया है, इसको अब निकाल लेते हैं स्टैंड में से।
तो देखिए मैंने सब निकाल लिए हैं और ऐसे ही हम बाकी के भी बना के तैयार कर लेंगे। तो चलिए पहले हम इनको फ्राई कर लेते हैं। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल डाल दिया है। आप तेल, घी किसी में भी आप बना सकते हैं, इसको फ्राई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे तेल लिया है और ये मैं डाल रही हूँ इसमें राई और खूब सारा करी पत्ता। यहाँ मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हरी मिर्च, स्लेट कर दिया मैंने इसको ऐसे ही। और ये मैंने थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च इसमें डाला है। नमक, काला नमक डाला है और थोड़ी सी हल्दी डाल रही हूँ। सब चीज़ों को दो मिनट के लिए चलाएँगे, एकदम मीडियम टू लो फ्लेम पे। तो ये हो गया, इसमें हम इडलियाँ अपनी डाल देते हैं। तो इडली हम जब फ्राई करेंगे तो उसको ठंडा कर लेंगे पहले, तभी करेंगे, गरम गरम नहीं करेंगे, नहीं तो वो चिपक जाएगी कढ़ाई में। तो इडली को थोड़ा सा ठंडा करने के बाद ही हम फ्राई करेंगे, चिपक भी जाएगी और टूट भी जाएगी। तो इसको अब बढ़िया से हम अच्छे से सेक लेंगे, दोनों तरफ से फ्राई कर लेंगे बढ़िया से। तो ये देखिए मैंने इसको फ्राई कर लिया है, थोड़ा सा मैं इसमें हरा धनिया डाल रही हूँ। तो ये इडली हमारी तैयार है। आप लोग ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। बहुत ही हेल्दी भी है और टेस्टी भी बनती है। आप इसको चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो देखिए तैयार है हमारी इडली और चटनी के साथ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बगल में लगी बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा। तो फिर मिलते हैं किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।